नाबालिक के साथ दुशकर्म निसा के चिरकुंडा थानाशेत्र के गुस्वामी पड़ा स्तित 13 बस्ती में एक नाबालिक लड़की के साथ दुशकर्म करने का मामला सामने आया है गटना के सम्मन में बताया जा रहा है कि शुक्रवार की देर शाम से युवती अपने घर से लापता थी जिसके बाद लड़की के परिजनों ने घंटो छान बीन की गंटो खोजबीन के बाद पडोस में ही एक रूम में स्थानिय युवक सौरव मंदर के साथ पाई गई सुचना मिलने पर चिरकुंडा पुलिस दल बल के साथ उत्तसान पहुंची और आरोपी युवक को पकड़ कर थाने ले गई जानकरी के अनुसाज शुक्रवार की देर शाम छे बजे से नाबले युवती अपने घर से लापता थी परिजनों द्वारा घंटो खोजबीन के बाद रात एक बजे पडोस के युवक के साथ एक रूम में पाई गई परिजनों का कहना है कि सौरव मंडर युवती को एक रूम में अगवा कर रखा हुआ था और उसके साथ बंद कमरे में दुशकर्म किया पिडित युवती के परिजनों द्वारा मामली की सूचना पुलिस को दी गई सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँच कर युवक को पकड़ कर थाना ले आई वहीं मिली जानकारी के अनुसार मौके पर आरोपी युवक सौरव मंडल के साथ तीन दोस्तों ने भी उसका साथ दिया जो कमरे में के बाहर पहरेदारी कर रहे थे फिलहाल पिडिता के परीजनों द्वारा लिखिर शिकायत के अधार पर प्रात्मे की दर्ज कर ली गई है पुलिस द्वारा आगे की कारवाई की जा रही है चिर्कुन अथाना प्रभारे दिलिप यादव ने बताया कि एक नावालिक युवती के साथ दुशकर्म का मामला को लेकर परीजनों द्वारा लिखिर शिकायत मिली है शिकायत के अधार पर युवक सौरव मंडल को गिरफ्तार किया गया युवती के मेडिकल जांच एवं 164 के बयान को लेकर धनबाद भेजा जा रहा है आगे की कानुनी प्रक्रिया पूरी की जा रहे साथ 18 महला में दुष्कर्म किया गया है और जो आरुपित है सौरव कुमार मंडर वह पकड़ा गया है और लग्ति जो नवालिक का 164 के बयान के लिए नेले में दर्ट कराने के लिए भेजा जा रहा है उसका मेडिकल जांच के लिए सकतर अस्पताल धनवाद भेजा जा रहा है और जो आरुपित है उसको और दिरक्तार कर हिराशत में लेका उसे नियाई दिरक्षाएत। सुनील बाबू को किसी ने कभी हाँ बोलते नहीं सुना फिर एक दिन आई आशा दी दी लिये हाथी पाउं की दवा इसे साल में बस एक ही बार तो खाना है साल की बस एक खुराग हाथी पाओं होगा साफ